आज क्लास नाइन्थ का चैप्टर थ्री पढ़ते हैं, जिसका नाम है Atoms एंड Molecules, यानी परमाणु एवं अणु। जैसे कि आप फ्रंट पेज पे देख रहे हैं कि परमाणु है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन के अंदर न्यूट्रॉन एंड प्रोटॉन इनसाइड होते हैं न्यूक्लियस के अंदर, और बाहर इलेक्ट्रॉन्स घूमते हैं। इसी तरीके से अणु है हमारे पास राइट हैंड साइड में वाटर एच टू ओ। आइए पढ़ते हैं वन बाय वन कि परमाणु क्या है और अणु क्या है। सबसे पहले परमाणु और अणु। परमाणु एक वो छोटी से छोटी इकाई है किसी भी वस्तु की, जिस जो कि किसी भी रासायनिक तत्व को बनाने में हेल्प करती है। प्रत्येक ठोस, द्रव या गैस, किसी भी तरह की जो मैटर होती है वो आयोनाइज्ड एटम या परमाणुओं से मिलकर बनी होती है। और परमाणु का साइज इतना छोटा होता है कि उन्हें हम नेक आई से नहीं देख सकते, अपनी आंखों से नहीं देख सकते। उसके लिए इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है वो यूज़ किया जाता है। और Atoms को अगर आप फिगर में देखोगे, जितने भी एटम या परमाणु हैं उसके तीन सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है वो न्यूक्लियस के अंदर हैं, जैसे घूमते हुए आपको नज़र आ रहे होंगे पिक्चर के अंदर। और इलेक्ट्रॉन्स ब्लू कलर के हैं जो अलग-अलग कक्ष में परिक्रमा कर रहे हैं। तो ये तो था एटम या परमाणु। दूसरा आता है मॉलिक्यूल्स, अणु। अणु क्या होते हैं? जब दो या दो से ज़्यादा जो परमाणु हैं एक ही तरह के तत्व के भी हो सकते हैं वो, या अलग-अलग डिफरेंट एलिमेंट या तत्वों के बने होते हैं जो आपस में बाइंड कर जाते हैं, उन्हें अणु कहते हैं। जैसे एक और दो ऑक्सीजन अगर आपस में मिलते हैं, ओ प्लस ओ, तो ओ टू बन जाता है, गैस बन जाता है। तो गैस एक Molecule है, एक अणु है। इसी तरीके से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस मिल जाए, बाउंड हो जाए आपस में, दोनों के तत्व, अ, अलग-अलग हैं, हाइड्रोजन में सेम टाइप ऑफ Atoms हैं, ऑक्सीजन गैस के अंदर सेम टाइप ऑफ Atoms हैं, दोनों मिल जाती हैं, बाउंड हो जाती हैं, तो वो एच टू ओ बना देती हैं और एच टू एक यौगिक बन जाता है जो कि एक अणु कहलाएगा। नेक्स्ट आता है law of chemical combination. Law of chemical combination का मतलब क्या है? रासायनिक संयोजन का नियम। रासायनिक संयोजन का नियम क्या है? जब भी कोई रासायनिक अभिक्रिया होता है तो उसके दो रूल हैं जो हम हमेशा पढ़ते हैं। पहला रूल है द्रव्यमान का संरक्षण नियम और दूसरा नु-, रू-, अ, नियम है स्थिर अनुपात का नियम। तो पहले हम पढ़ते हैं द्रव्यमान का संरक्षण नियम। जैसे कि इसका नाम है कि द्रव्यमान का संरक्षण नियम, इस संरक्षण नियम क्या कहता है, क्या परिभाषित करता है कि किसी भी वस्तु का द्रव्यमान को ना तो हम विनाश कर सकते हैं उसका, ना ही हम उसको बना सकते हैं। किसी भी रासायनिक अभिक्रिया के अंदर ना तो वो नष्ट होगा ना ही वो बनाया जा सकता है, लेकिन उसका जो द्रव्यमान है वो स्थिर रहेगा। जैसे एक रिएक्शन है नीचे H two plus O two H two O बनाया है इसने। तो इस रासायनिक अभिक्रिया के अंदर जो लेफ्ट हैंड साइड के अंदर H2O2 है, इनको हम कहते हैं अभिकारक, क्योंकि अभिक्रिया कर रहे हैं, और H2O बन जाता है उत्पाद। इन दोनों को मिलकर एक नया सब्सटेंस बनी जिसको उत्पाद कहते हैं। और रासायनिक अभिक्रिया वो अभिक्रिया होती है जिसमें दो या दो से ज़्यादा अभिकारक मिलकर एक नया उत्पाद बनाएं तो वो रासायनिक अभिक्रिया होती है। तराजू के अंदर आप बहुत अच्छे से देख सकते हो कि द्रव्यमान संरक्षण कब होता है, द्रव्यमान बैलेंस कब होता है, जब दोनों तराजू के अंदर भार क्या होगा, बराबर होगा। तो यहाँ पर ऑक्सीजन और जिंक एलिमेंट Atoms ले रखे हैं, परमाणु ले रखे हैं। जो ब्लैक कलर का है वो जिंक है और वाइट कलर की जो बॉल्स दिख रही है आपको वो ऑक्सीजन है। तो जिंक और ऑक्सीजन दोनों अलग अलग थे, दोनों अलग एलिमेंट है, तत्व है। रासायनिक अभिक्रिया हुई तो वो मिक्सअप हो गए। तो इस तरीके से एक नया उत्पाद बनता है जिसके मास लेकिन दोनों का क्या है, बराबर है। चाहे वो मिक्स होने के बाद भी उसका वेट है वो वेट या द्रव्यमान हम कहेंगे, उसका मास है वो कांस्टेंट रहेगा, स्थिर रहेगा। दूसरा नियम पढ़ते हैं, स्थिर अनुपात का नियम। जैसे कि इसका नाम है अनुपात, अनुपात मतलब रेशो। तो ये नियम क्या स्टेट करता है कि किसी भी एलिमेंट के अंदर अगर हम कोई भी एक रासायनिक सब्सटेंस लेते हैं, कोई यौगिक लेते हैं, तो यौगिक तत्वों से मिलकर बना होता है और जिन तत्वों से वो यौगिक मिलकर बना होता है उनके द्रव्यमान का निश्चित अनुपात उसके अंदर प्रेजेंट होता है। ये नियम ये कहलाता है लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन। और इसके अंदर क्या होता है, बहुत सारे तत्व एक नया यौगिक बनाते हैं और वो आपस में सेम मास, सेम प्रोपोर्शन में, सेम अनुपात में द्रव्यमान के आपस में रिएक्ट करके एक नया यौगिक बनाते हैं। उसमें ये नहीं देखा जाता कि उसकी उत्पत्ति कहाँ हुई या उसका फॉर्मेशन मेथड क्या था। इन चीज़ों को छोड़कर उसके अनुपात, जो द्रव्यमान का अनुपात है, जो एलिमेंट रिएक्ट करते हैं और एक नया प्रोडक्ट बनाते हैं, वो कांस्टेंट रहता है, स्थिर रहता है। और सभी यौगिक एक ही तरह के एलिमेंट से मिलकर बने होते हैं। जैसे इस पिक्चर में दिख रहा है, फर्स्ट है नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड। तो नाइट्रोजन का भार होता है, द्रव्यमान होता है चौदह और ऑक्सीजन का होता है सोलह ग्राम। तो फोर्टीन इज टू सिक्सटीन, अगर हम द्रव्यमान के हिसाब से देखें तो फोर्टीन इज टू सिक्सटीन। अगर हम Atoms के हिसाब से अगर इसका रेशो देखें तो one is to one. Second है एन ओ टू, नाइट्रोजन का चौदह, एक ऑक्सीजन का सोलह है तो दो हुआ तो बत्तीस। उसके बाद इसका रेशो है one is to two atoms के हिसाब से, परमाणुओं के हिसाब से। ऊपर वाली लाइन द्रव्यमान के हिसाब से है और नीचे वाली लाइन उसके Atoms के हिसाब से रेशो है वो दिखाया हुआ है कि इनकी रेशो फिक्स होती है, चाहे वो कोई किसी भी तरह का एलिमेंट है, उसके यौगिक जब बनेंगे, यौगिकों से, यौगिक तत्वों से मिलकर बनता है और तत्वों का द्रव्यमान का निश्चित अनुपात होना जरूरी है और इसी नियम को हम स्थिर अनुपात का नियम कहते हैं।
एग्जाम्पल हम और ले सकते हैं इसमें, जैसे वाटर की फॉर्मेशन होती है H two plus O two तो एच टू ओ बन जाते हैं। अगर हम हाइड्रोजन का देखिए मास है दो ग्राम, ऑक्सीजन का दो ऑक्सीजन यूज़ हो रहे हैं यहाँ पर, तो दो ऑक्सीजन का हुआ बत्तीस और दो यहाँ पर बैलेंस करने के बाद चार ग्राम हो गया, इसका मतलब four is to thirty two और इसको जब हम काट देंगे वन इज़ टू एट आ जाएगा। इसका मतलब एक ग्राम हाइड्रोजन जब आठ ग्राम ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करती है तो जो उत्पाद बनता है पानी एच टू ओ बनता है, वो नौ ग्राम होगा। इसका मतलब जो अभिकारक है और जो उत्पाद बना उसका द्रव्यमान फिक्स है, इसलिए इसको कहेंगे हम द्रव्यमान का संरक्षण नियम। इसी तरीके से हम द्रव्यमान के और बहुत सारे एग्जाम्पल ले सकते हैं, जैसे कार्बन और ऑक्सीजन मिलकर कार्बन डाइऑक्साइड बनाते हैं, तो कार्बन का भार होता है बारह और ऑक्सीजन जो होता है वो ओ टू गैस की फॉर्म में होती है सी ओ टू, तो एक ऑक्सीजन का सोलह है तो सोलह दूनी बत्तीस, तो यहाँ पर twelve is to thirty two, तो रेशो जब हम इसको कट करेंगे तो थ्री इज़ टू एट, मतलब तीन ग्राम कार्बन और आठ ग्राम ऑक्सीजन मिलकर ग्यारह ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड है वो प्रोड्यूस करती है। इसी तरीके से अमोनिया की फॉर्मेशन है नाइट्रोजन और हाइड्रोजन से, तो नाइट्रोजन एक यूज़ होती है, हाइड्रोजन तीन है, तो इस तरीके से एक नाइट्रोजन का भार है फोर्टीन ग्राम और नाइट्रोजन हाइड्रोजन का भार है एक ग्राम, तो तीन है तो three, fourteen is to three. तो इस तरीके से हम सब द्रव्यमान के अनुपात को भी निकाल सकते हैं और इसको हम स्थिर अनुपात का नियम कहते हैं। दोनों अनुपात हैं किसी भी रासायनिक अभिक्रिया के अंदर लागू होते हैं। नेक्स्ट है इसके बाद दो अनुपात के बाद दो नियम हैं रासायनिक संयोजन के, कि द्रव्यमान संरक्षण का नियम और स्थिर अनुपात का नियम। इसके बाद डाल्टन नाम के साइंटिस्ट ने एक थ्योरी दी जिसमें कुछ उसके पोस्टुलेट्स थे, कुछ सिद्धांत थे जिसके ऊपर विवेचना की गई। और इन सिद्धांत में पहला पॉइंट क्या बताया डाल्टन ने, उन्होंने सबसे पहले तो ये कहा कि जितनी भी वस्तुएं हमारे आसपास, चाहे ठोस हैं, द्रव हैं, गैस हैं, वो या तो एलिमेंट के फॉर्म में होंगी तत्व या यौगिक या मिश्रण, और ये तत्व यौगिक मिश्रण सभी छोटे छोटे कणों से मिलकर बने होते हैं और उन कणों को हम परमाणु कहते हैं। तो पहला पोस्टुलेट डाल्टन थ्योरी का यही था कि सभी द्रव्य मतलब जितने भी सब्सटेंसेस हैं सभी परमाणुओं से निर्मित होते हैं। दूसरा पोस्टुलेट क्या बताया डाल्टन ने कि जो परमाणु है वो अविभाज्य है, वो इतना छोटा कण है कि उसको हम डिवाइड नहीं कर सकते, तो इसलिए इसको किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में ना तो बनाया जा सकता है ना इसका विनाश किया जा सकता है, इतना छोटा है उसको हम फर्दर तोड़ ही नहीं सकते। तीसरा कि जो परमाणु हैं, जो कोई भी तत्व दे रखा है, कोई भी गिवन एलिमेंट है, उसके तत्वों के जितने भी परमाणु हैं उनका द्रव्यमान और रासायनिक गुणधर्म समान होते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे O2 है तो ऑक्सीजन में दो एटम हैं, दो परमाणु हैं और O2 बन गया एलिमेंट। अगर मैं O2 और H2O को मिला दूंगी तो H2O बन जाएगा यौगिक, और H2O और सॉल्ट को मिला दूंगी NaCl को तो बन जाएगा मिश्रण। तो लेकिन इसमें सभी चीज़ें किससे बनी हुई हैं, एटम से बनी हुई है, और एटम का जो द्रव्यमान है और रासायनिक गुणधर्म है वो सेम है एक एलिमेंट का।
अगर अलग अलग तत्व के परमाणुओं की बात करें हम तो अलग अलग तत्वों के परमाणुओं का मास भी ऑटोमेटिकली अलग होगा और उनके रासायनिक गुणधर्म भी अलग होंगे। पांचवा पॉइंट कि जितने भी भिन्न भिन्न तत्वों के जो परमाणु हैं, वो परस्पर छोटे छोटे पूर्ण संख्या के अनुपात में आपस में संयोग करके यौगिक निर्मित करते हैं। छठा पॉइंट किसी भी यौगिक में जो परमाणुओं की संख्या है और जो प्रकार है वो निश्चित होते हैं। अंडरस्टूड जैसे H2O है टू इज़ टू वन परमाणुओं की संख्या नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है एन ओ टू तो वन इज़ टू टू है कार्बन डाइऑक्साइड है again one is to two है एन एच थ्री अमोनिया है तो वन इज़ टू थ्री है Atoms की। तो रेशो उनकी क्या रहेगी? फिक्स रहेगी। उनका नंबर या एक ही तरह के Atoms हैं या डिफरेंट अगर एलिमेंट है तो उनके Atoms भी डिफरेंट होंगे। तो ये डाल्टन की परमाणु थ्योरी है। परमाणु के सिद्धांत है डाल्टन के छः पॉइंट जो आपको समझ आ गए होंगे अच्छे से। उसके बाद अब हम पढ़ते हैं कि परमाणु है क्या। परमाणु सभी जितनी भी वस्तुएँ होती है उसका एक बिल्डिंग ब्लॉक है, मतलब उसकी एक रचनात्मक इकाई है। जितनी भी द्रव्य होते हैं हमारे आसपास, solid, liquid, gas, even plasma भी, वो सभी द्रव्य एक छोटे छोटे कणों से मिलकर बने होते हैं और उन कणों को हम परमाणु कहते हैं। इसलिए वो रचनात्मक इकाई के तौर पे हम उसको परमाणु को एक्सप्लेन करेंगे। दूसरा, परमाणु इतने छोटे होते हैं जो डाल्टन ने भी कहा कि उनको हम डिवाइड नहीं कर सकते, तो उनको हम इमेजिन भी नहीं कर सकते कि वो कितने छोटे हैं। जैसे एक शीट होती है, आप लोग पढ़ते हो, पेपर पे लिखते हो, एक पेपर बनाने के लिए भी लाखों Atoms का यूज़ हुआ होगा उसके अंदर। तो एक छोटी सी थिन शीट ऑफ पेपर है, उसमें भी लाखों परमाणु हैं। तो आप सोच सकते हैं कि परमाणु है उसका साइज़ कितना छोटा होता है। जो हम आगे मेंशन भी कर रहे हैं कि एक परमाणु का साइज़ टेन की पावर माइनस नाइन मीटर होता है, जो कि बहुत ही स्मॉल है, जिसको हम नेक्ड आई से नहीं देख सकते। दूसरा, जितने भी Atoms होते हैं हमारे आसपास, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, जितने भी Atoms हैं, वो उनकी प्रवृत्ति क्या होती है, उनकी प्रकृति क्या है कि वो रिएक्टिव बहुत होते हैं, वो क्रियाशील हैं, वो एक दूसरे के साथ रिएक्ट कर जाते हैं और एक नया सब्सटेंस बनाते हैं जो स्टेबल पार्टिकल बनाते हैं, जो रिएक्टिव नहीं होता, वो स्थिर हो जाता है और उसको कहते हैं Molecule, मतलब अणु। अणु तत्वों की फॉर्म में तीन तरह से अणुओं को हम डिस्क्राइब करेंगे आगे। अभी हम जैसे एग्जांपल के तौर पे एटम प्लस एटम Molecule बन जाता है, परमाणु पर, जब दो परमाणु मिल जाते हैं तो वो एक अणु बन जाते हैं। तो ऑक्सीजन एक अणु है जो आप देख रहे हैं पिक्चर के अंदर कि ऑक्सीजन के अंदर इलेक्ट्रॉन्स हैं वो बाहर मूव कर रहे हैं और न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स सर्वाइव कर रहे हैं और ऑक्सीजन ऑक्सीजन मिल जाते हैं तो वो एक अणु का रूप धारण है वो कर लेते हैं। अब हम देखते हैं कि अलग-अलग वस्तुओं का साइज़ भी अलग-अलग होता है। अगर हम कंपैरिजन करें एक हाइड्रोजन एटम है जो राइट हैंड साइड में अकेला जो एटम है, ग्रीन कलर का बॉब है, उसके चारों तरफ़ एक इलेक्ट्रॉन घूम रहा है तो ये हाइड्रोजन है, क्योंकि इसका एक इलेक्ट्रॉन होता है इसके पास और इसका परमाणु द्रव्यमान भी एक ग्राम है। तो हाइड्रोजन एटम उसका साइज़ होता है इतना छोटा होता है टेन की पावर माइनस टेन, बहुत ही छोटा एटम है, परमाणु है। दूसरा है पानी के कण जो आपको ऊपर दिख रहे हैं फ्लो करते हुए, एक रेड और ग्रे कलर की दो बॉल हैं, एच टू ओ ओ है वो रेड कलर का है और हाइड्रोजन है ग्रे कलर के हैं। तो दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन मिलकर पानी बनाते हैं, जिसका साइज़ है टेन की पावर माइनस नाइन। हीमोग्लोबिन जो हमारे ब्लड के अंदर होता है उसकी Molecule का साइज़ होता है टेन की पावर माइनस एट। आप देख रहे होगे हाथ से जो रेत है, रेत का एक छोटा सा जो कण है उसकी साइज़ होता है टेन की पावर माइनस फोर। आंट हम सब देख रहे हैं, चींटी, चींटी का साइज़ होता है टेन की पावर माइनस टू। और वाटरमेलन है, तरबूज है, तरबूज का जो साइज़ है वो क्या है टेन की पावर माइनस वन। ये सारी जो वैल्यूज़ हैं ये मीटर्स के अंदर है, टेन की power minus one metre, ten की पावर माइनस टू मीटर्स, सभी मीटर्स के अंदर इनको, इनके आकार को प्रदर्शित किया गया है, शो किया गया है। नेक्स्ट अब है कि इस चैप्टर के अंदर हम 20 एलिमेंट तक पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम देखना चाहेंगे हाइड्रोजन का एग्जाम्पल ले रखा है ऊपर। तो हाइड्रोजन एक एलिमेंट है जिसका सिंबल है H, उसका नाम है हाइड्रोजन, लेकिन उसका जो चिन्ह है वो रिप्रेजेंट करते हैं H से। जो नीचे पैरों में हाइड्रोजन के एटॉमिक नंबर और मास नंबर जो लिखा हुआ है, तो एटॉमिक नंबर होता है परमाणुओं की संख्या और मास नंबर होता है द्रव्यमान संख्या, मतलब उसका वेट, उसका वजन, उसका द्रव्यमान। तो यहाँ पर एलिमेंट दे रखे हैं कुछ, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon. इसके रिप्रेजेंटेशन थोड़ा अलग है, जो एटॉमिक नंबर है वो नीचे होता है और मास नंबर हमेशा ऊपर होता है। जैसे एक्स साइन लेके दिखाया हुआ है, पैरों में हमेशा परमाणु संख्या होती है और ऊपर सिर पे होता है द्रव्यमान, वेट होता है। जैसे हाइड्रोजन है उसका एटॉमिक नंबर वन है, मास नंबर भी वन है, उसका सिंबल हो जाएगा one H one H one one. Helium है उसका एटॉमिक नंबर टू है, मास नंबर फोर है, तो ये two H two helium four. Lithium का एल आई थ्री सेवन हो जाएगा, बेरिलियम का फोर नाइन, बोरोन का फाइव इलेवन और कार्बन का सिक्स ट्वेल्व। इस तरीके से आपको परमाणु संख्या, द्रव्यमान संख्या याद रखनी है और हम इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन की आ, संख्या को भी इससे निकाल सकते हैं, जो हम नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। अब है इस अध्याय से रिलेटेड आपको 20 एलिमेंट्स को याद करना बहुत ज़रूरी है। उनके सिंबल पता होना चाहिए, उनका परमाणु संख्या, परमाणु संख्या जैसे आपके क्लास में रोल नंबर होते हैं, ऐसे इन सभी तत्वों के परमाणु संख्या है कि फर्स्ट रोल नंबर किसका है, सेकंड किसका है, थर्ड किसका है, बीसवां किसका है। तो फर्स्ट जो रोल नंबर है वो हाइड्रोजन का है, सेकंड है हीलियम, थर्ड लिथियम, बेरिलियम, लिख भी रखा है ऊपर इनके नाम बहुत अच्छे से, बोरोन, कार्बन छठा, सातवां नाइट्रोजन, आठवां ऑक्सीजन, नौवां फ्लोरीन, दसवां नियोन, ग्यारहवां सोडियम, मैग्नीशियम बारहवां, तेरहवां एल्यूमिनियम, सिलिकॉन चौदहवां, फास्फोरस पंद्रह, सल्फ़र सोलह, सत्रह क्लोरीन, अठारह आर्गन, उन्नीस पोटेशियम और बीसवां कैल्शियम। और नीचे अगर आप देखोगे नीचे सिक्स पॉइंट नाइन फोर और ये सब, ये सारे इनके द्रव्यमान हैं। द्रव्यमान ऑलमोस्ट Atoms का डबल ही होता है परमाणु संख्या से। कईयों का डिफरेंट होता है, जैसे क्लोरीन है, सत्रह इसका परमाणु संख्या है, भार इसका है thirty five point five four five है। इसी तरीके से और बहुत सारे एलिमेंट हैं, जैसे नाइनटीन है पोटेशियम का तो भार इसका thirty nine point one zero है। तो हम एग्जैक्ट नंबर लेते हैं डायरेक्टली पॉइंट में नहीं लेते इसका भार। तो उस तरीके से आप बीस एलिमेंट्स को लर्न करें और इनके भार, परमाणु संख्या, ये सब आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं और निकाल सकते हैं इसमें। I hope आपको अच्छे से समझ आया होगा। Please do subscribe and don't forget to like too. Thank you so much.